दोस्तों अगर आप भी अपने फॉन में किसी एप को प्ले स्टोर से इनिस्टॉल करने की कुशिस करते हैं लेकिन आपके सामने कुछ इस परकार का एरो आ जाते हैं यहां पर देख सकते हैं कि मैं अभी bulbul shopping online app को अपने phone mini install करने वाला था क्योंकि मुझे जो है कुछ product को online purchase करना था तो यहां पर जैसे मैं इस app को download करने की कौशिस कर रहा हूँ तो मेरे सामने देख सकते हैं कि यहां पर एक arrow लिख के आ रहा है यहां पर है लिखा your device instant completed with the version इसका मतलब यह होते हैं कि यह जो मतलब की app है इसका version बहुत जैदे हैं और आपका जो phone है वो कमजोर है आपका phone में यह app नहीं चलेंगे इसलिए आपको इस app को download करने की इजाज़त नहीं है आप इन app को download नहीं कर सकते हैं लेकिन आप फिर भी चाहते हैं कि मैं app का use करूँ मेरा phone कमजोर है तो क्या अगर आप इन app को use करना चाहते हैं कोई भी app हो अगर इस परकार का error आ रहे हैं तो फिर आज आप इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से आप इन्ही एप को किसी अन्य तरीके से अपने phone में इन इस्टाल करके use कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं लेकिन यार वीडियो में आगे बनने से पहले मैं आपसे एक छोटा सरगस्ट करना चाहूंगा अगर आप अभी तक हमारे Tech Family YouTube चैनल से नहीं चुरे हैं तो नीचे में दिये गए लाल कलर के सबस्क्राब बटन को क्लिक करें और घंटी को भी आउन कर दे ताकि Tech Family YouTube चैनल पे जब भी कोई नई वीडियो आए तो इसका जो नोटिफिकेसन है आपके मोबाल में चले जाए और आप इन सबी वीडियो को सबसे पहले अपने फोन में देख पाएंगे मेरा मानूं तो यार जल्दी से सबस्क्राब कर लो क्योंकि यहां पर आपको रोजाना अच्य-च्य वीडियो आते रहते हैं देखने के लिए so let's start the video without losing anymore time तो दोस्तों इसके लिए ग्यार सबसे पहले आपको वीडियो को description खोलना है और वहाँ पर आपको एक website का link मिलेंगे जिन पर आपको click करना है जैसे आप उन website पर click करते हैं तो उस website का नाम है M.Ipicar ठीक ना, यहाँ पर कुछ इस तरह का website है जो open हो जाएंगे यहाँ पर देख सकते हैं कि यह website open हो रहे अब जैसे ही यह website open होंगे तो play store के जितने भी app है ठीक ना, play store का जितने भी app है एक भी app छुटा नहीं है जो यहाँ पर वो अप आपको ना मिले ठीक ना, मतलब जो app है play store पर वो अप आपको यहाँ भी मिल जाएंगे simply आपको यहाँ पर search करना होता है तो जो app को आपको download करना है उन एप को यहाँ पे आपको search के बटन में search के button में click कर करके आप उन एप को बहुत ही आसानी से search कर सकते हैं और आपको यहाँ पे सभी के सभी Muslims मिल जाते हैं जो आप search करते हैं तो वहाँ पर देख सकते थे कि मुझे बुलूल shop नहीं मिल देते कि अपने फोन में यूज भी कर सकता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे फस्ट में बुलबूल सौप आ चुके हैं और हमें इनहीं पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड का एक ऑप्संस मिल जाएंगे, जिन पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकत बस आप उस पर इन इस्टॉल करें और आप इस अपका यूज कर सकते हैं, देख सकते हैं कि अभी जो है डाउनलोडिंग अस्टार्ट है, उसके बाद यहाँ पर मुझे एक छोटा सा एरो मिलेंगे, जिन पर हम क्लिक करके इस अपको अपने फोन में इस्टॉल कर लेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं कि आ चुके हैं, अब हम इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यह जो एप है हमारे फोन में इस्टॉल, सॉरी डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे, और जब आपको यह अपको अपने फोन में आ जाते हैं, तो आप सिंपल चलिए अपने फोन का जो फाइल होते हैं वहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा फोन का यहाँ पर डाइलर है और मेरा जो एप है वहीं पर सेब हो जाते हैं, यहाँ पर एक्सप्लोर, उसके बाद एपलिकेशन, इसके बाद यहाँ पर मेरा एप आ चुके हैं, यहाँ बुलबुल शॉप और उसके बाद हम यहाँ पर इनिस्टॉल के बटन पर क्लिक करेंगे और यह मेरा जो एप है अब हमारे फोन में इनिस्टॉल हो जाएंगे तो कुछ इसी तरह से इस प्रवलम का सल्लिवसन है जिनने आप पास सकते हैं तो आसा करता हूं कि यह वीडियो आ आपी के साथ ठांक्स वोचिंग और गुद्भाइ बंदे मात्रंग